आपको सल्मान खान की सुपर हिट फिल्म बजरंगी भाई जान की मुन्नी यानि हरसाली मलहुतरा तो याद जरूर होगी जिनकी क्यूट सी मासूम सुरत ने सभी को अपना दिवाना बना दिया था या फिल्म साल 2015 में रिलीज हुई थी इस फिल्म को रिलीज हुई काफी साल हो गये है और इन पांच सालों में मुन्नी का चेहरा काफी बदल गया है अब ये पहले से काफी बड़ी दिखने लगी है आप भी देखिए कि हम सब की चहेती मुन्नी अब कैसी दिखती है लेकिन द बतादें की बजरंगी भाई जान में साहीदा के रोल के लिए तकरीबन एक हजार बच्चों ने ओडीसन दिया था और उनमें से हरसाली को चुना गया था बजरंगी भाई जान के रिलीज होने के बाद हरसाली ने कई टीवी सोच और एड में काम किया यूलीवुट की मुनी की कुछ हालियां तस्वीरे काफी बाईरल हो रही है इनमें वो एक दम बदले बदले अंदाज में नजर आ रही है जिस ना बोलने वाली मुन्नी को बड़े परदे पर हमने देखा था वो अब ना केवल पटर पटर बोलती है बलकि पाकिस्तानी लिवास में लिप्टी मुन्नी अब अपनी आगामी फिल्मों के लिए खुद को तैयार भी कर रही है हरसाली कई मौकों पर वाली वुड को लेकर अपनी महत्पकंचाओं को जाहिर कर चुकी है वो बड़ी होकर वाली वुड की टॉप अभी नित्री बनना चाहती है हरसाली मलहुत्रा एक चायल्ड एक्टर है जिनको फिल्म बजरंगी भाई जान से पहचान मिली थी अवब काफी बड़ी हो गई है और आज की मौनी की तस्वीरे पहले से बेहद ही अलग है बजरंगी भाई जान हरसाली मलहुत्रा की पहली फिल्म थी इस फिल्म में हरसाली ने मौनी का किरदार निभाया था इस किरदार की वज़ा से मुनी को काफी पसंद किया गया था पढ़ाई पुरी करके फिल्मों में कूदे गी मुनी मुनी अभी फिल्मों पर ध्यान ना दे कर अपनी पढ़ाई पर जादा ध्यान दे रही है हरसाली अभी काफी छोटी है तो जाहिर है कि वह अपना सोसल मीडिया अकाउंट हैंडल नहीं कर सकती और आपको बता दें कि उनकी मम्मी उनका अकाउंट हैंडल करती है हरसाली ने कृती सेनन के साथ पहले 8 से केरियर सुरू किया था आपको या जानकर हैरानी नहीं होगी कि हरसाली के पसंदीदा एक्टर कौन होंगे जी हाँ वो सल्मान खानी है जबकि उनकी फेवरेट एक्टरिस है केटरीना कैफ और करीना कपूर तो ये थे फिल्म बजरंगी वहाई जान की चार्ल एक्टरिस हरसाली मलहुतरा से जुड़े कुछ बेहदी मज़ेदार फैक्ट्स हाँ तो दोस्तो आपको ये वीडियो कैसी लगी और कि आपने ये मूवी देखी थी और आपको सल्मान खान की ये मूवी कैसी लगी थी आप अपना फीड़ वे कमेंट करके जरूर दीजेगा इससे हमें काफी प्रेयरना मिलती है वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और अपनी दोस्तों के साथ सेर करना ना भोले तो चलिए आगे फिर मिलते हैं एक नए और इंट्रिस्टिंग टॉपिक के साथ तब तक के लिए धन्यवाद